वन आज हम करेंगे हमारा जो यूनिट थर्ड है YOUNG LEADERS, जो कि BLOCK-4 हम कर रहे हैं BEGLA 135 का। तो हम इसका थर्ड यूनिट जो है वो करेंगे। फर्स्ट जो टू यूनिट्स थे वो मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करा दिए हैं, तो आज हम तीसरा यूनिट करेंगे जो कि है अबाउट YOUNG LEADERS। ठीक है, तो इससे हमें क्या हम देखते हैं, क्या हम सीखेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे कि जब हम पैसेज पढ़ेंगे उसमें हमें लीडरशिप क्वालिटीज़ क्या होती हैं वो हम देखेंगे। हम अपनी वोकेबलरी बढ़ा सकते हैं, हम सीखेंगे कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच क्या होती है, और एक इम्प्रेसिव और कन्विंसिंग, कन्विंसिंग जो स्पीच होती है वो हम कैसे आ, लिख सकते हैं या बोल सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि एक छोटा सा बायोग्राफिकल स्केच कैसे हम लिख सकते हैं। बायोग्राफिकल होता है, बायोग्राफी होता है जब किसी की लाइफ के बारे में कुछ लिखा जाए। जैसे आप अपनी लाइफ के बारे में कुछ लिखते हो तो आपकी डायरी अलग होती है, बट बायोग्राफी अलग होती है। बायोग्राफी होती है जो आपकी लाइफ में पहले से क्या हुआ वो पूरा आप किसी एक बुक में लिखते हो ना, तो उसको बोलते हैं। डायरी होता है जो आप रोज़ लिख रहे होते हो, रोज़ कुछ भी जो दिन में हुआ तो वैसा है। बट जब आप अपनी लाइफ के ऊपर कोई किताब लिखते हो उसमें मत आप हर, हर रोज़ की जो हर एक डिटेल है वो डाल सकते हो। ठीक है, तो बायोग्राफी होता है जिसमें आप अपनी लाइफ में जो पहले से, अगर आप 18 साल के हो तो 18 सालों में क्या हुआ था आपकी लाइफ में, तो जो मेन मेन है वो लिखते हो आप। ठीक है, कैसे आपने क्या किया, कैसे किया। वहीं जो डायरी होती है उसमें आप लिखते हो जो हर रोज़, वो हर रोज़ लिखी जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको बोल रहे हैं कि think about these issues and discuss them with your friends. तो आपको इन इश्यूज़ के बारे में पढ़ना है और बाद में अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कर सकते हो। जैसे कि जो लीडर्स हैं वो खुद से पैदा होते हैं कि उनको लीडर बनाया जाता है, मतलब वो लीडर बन के ही पैदा होते हैं कि वो दुनिया में जब आते हैं रहते हैं फिर वो लीडर बनते हैं, या पहले से उनका दिमाग में होता है कि हमें ये करना है, ऐसे करना है। तो पहला सवाल, what are the essential qualities of a leader. तो आपको क्या लगता है जो मतलब एसेंशियल, जो इंपॉर्टेंट क्वालिटीज़ हैं, मतलब जो बातें हैं वो कौन सी है जो कि एक इंसान को लीडर बनाती हैं। How can one develop leadership qualities. और अगर एक इंसान है, जैसे कि आप ले लो अपनी एग्जाम्पल, आप चाहते हो कि मैं भी लीडर बनूं, तो आपको क्या लगता है कि क्या कौन सी क्वालिटीज़ हैं जो आपको मतलब आप अपने अंदर डेवलप करोगे और उससे आप लीडर बन जाओगे। ठीक है, उसके बाद है what made Gandhi a true leader. तो उसके बाद जो हमारे महात्मा गांधी जी हैं उनको किस चीज़ ने लीडर बनाया, तो गांधी जी के बारे में तो सबको पता है। तो सबसे पहले लीडर जो रीडिंग कंप्रहेंशन है उसमें हम देखेंगे on the way to Pretoria. तो इसका नाम है ये, ठीक है, जब वो प्रिटोरिया जो एक जगह वहाँ जा रहे होते हैं तो वहाँ क्या होता है उनके साथ।
तो ये जो एक एक्सट्रैक्ट है ना, ये कहाँ से लिया गया है? जो एम के गांधी जी की जो है ना माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ जो उन्होंने किताब लिखी है, उसी में से एक छोटा सा हिस्सा उसका लिया गया है। The train reached Martinburg Marti Maritzburg the capital of Natal at about nine P M. तो जो ट्रेन है वो मार्टिस जो बर्ग एक जगह है, वहाँ का जो कैपिटल है नेटल, वहाँ पहुँचती है नौ बजे, वहाँ की जो राजधानी है। Beddings used to be provided at this station. A railway servant came and asked me if I wanted one. No, said, uh, no, said I. I have one with uh, me. He uh, went away. तो ये बोल रहे हैं यहाँ पे कि एक बंदा जब ये ट्रेन में बैठे थे, जब ट्रेन रुकती है तो वहाँ पे एक बंदा आता है इनके पास और बोलता है कि आपको बेडिंग्स की मत ज़रूरत है। तो ये बोलता है कि नहीं मेरे पास है, तो वो चला जाता है वहाँ से। अब इतनी देर में क्या होता है, but a passenger came next and looked me up and down. तो वह उसी उतनी ही देर में एक जो दूसरा जो पैसेंजर था वो इधर को आता है, इसके पास आता है और इसको ऊपर से नीचे तक देखता है और वो देखता है कि मैं मतलब गांधी जी बोलते हैं वो मुझे देखता है, मतलब वो उसको लगता है मैं कलर्ड मैन हूँ ना, मतलब उसको लगता है शक्ल से वाइट ब्लैक और जैसे हम इंडियंस हैं हम ब्राउन स्किन के होते हैं, तो वो उसको समझ आ जाता है। तो वो बोलता है ये कलर्ड मैन है, मतलब उसको इस तरीके से देखता है। This disturb me disturb him. तो जब उसने देखा कि गांधी जी कलर्ड मैन है तो उससे उसका थोड़ा वो मन कुछ अजीब सा हो गया। Out he went and came in again with one or two officials. अब वो बाहर जाता है वो इंसान और वापस दो ऑफिशियल्स जो वहाँ पे थे, जो ट्रैफिक जो सॉरी ट्रैफिक बोल रही हूँ, ट्रेन में जो ऑफिसर्स होते हैं ना, उनको लेके वो अंदर वापस आता है। They all kept quiet when another official came to me and said, Come along, you must go to the van compartment. तो उसके बाद क्या होता है, तो वो दोनों चुप रहे, लेकिन एक और ऑफिसर वहाँ पे आता है और वो उसको बोलता है तुम तुम्हें मेरे साथ जो कंपार्टमेंट वैन वाला कंपार्टमेंट है वहाँ पे आना पड़ेगा। तो जो लास्ट में जो कंपार्टमेंट है वहाँ पे आना पड़ेगा, जो अ, सबसे लास्ट में। तो but I have a first class ticket said I. तो लेकिन गांधी जी वो बोलते हैं मेरा जो टिकट है वो मैंने पहली जो क्लास है, जो पहली जो सबसे अच्छी वाली जो ये है ट्रेन में जो डब्बा बोलते हैं ना, शायद डब्बा क्या उसको बोलते हैं, I don't know, but जो क्योंकि मैं ट्रेन में कभी नहीं ट्रैवल करा है मैंने, तो मुझे नहीं पता है ट्रेन का सारा उसके सब बेसिक्स क्या होते हैं, तो सॉरी अगर आपको पता होगा मुझे बता देना। तो वो वहाँ पे जहाँ पे वो जगह होती है जहाँ पे बैठते हैं, जहाँ पे ये जो ये दिखा के है ना, ये आपको खिड़कियाँ यहाँ पे, तो बोलता है कि मैं फर्स्ट कंप फर्स्ट जो आ, है उसी में मैंने ऑलरेडी टिकट कर चु, कर चुका हूँ मैं। That doesn't matter rejoined the other. तो दूसरा बंदा उसके साथ आता है, वो जो ऑफिसर है वो बोलता है उसको कि वो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। I tell I tell you you must go to the van compartment. मैंने तुम्हें बोला ना, तुम्हें जो लास्ट वाला वैन कंपार्टमेंट है उधर जाना पड़ेगा। I tell you I was permitted to tell in travel in this compartment at Durban and I insist on going on it. तो ये बोलते हैं, उसके बाद गांधी जी उनको बोलते हैं कि नहीं मुझे मैं डरबन से मतलब इसी में आया हूँ मतलब तो मुझे मैं और किसी डब्बे में नहीं जाऊँगा, मैं इधर ही मतलब इसी में, इसी कंपार्टमेंट में ट्रैवल करूँगा। नो you won't तो वो दूसरा जो ऑफिसर है वो बोलता है कि नहीं, तुम नहीं कर सकते हो। You must leave this compartment or else I shall have to call a police constable to push you out. तो तुम्हें इस कंपार्टमेंट से निकलना पड़ेगा, वरना मैं पुलिस कांस्टेबल को बुलाऊँगा और वो तुम्हें इसे इधर से बाहर फेंकेगा। तो गांधी जी के साथ ऐसा हो चुका है। Yes you may I refuse to get out voluntarily. तो गांधी जी तो मानने वाले नहीं थे, तो उन्होंने बोला उनको कि तुम्हें जो करना है करो, लेकिन मैं यहाँ से खुद से नहीं जाऊँगा। तो कांस्टेबल केम, इतनी देर में कांस्टेबल आता है, वो गांधी जी का जो हाथ है वो पकड़ता है और उसको बाहर फेंक मतलब निकालता है। जैसे आप देखो यहाँ पे दिखा के आपको जो उनका लगेज है वो भी बाहर फेंक दिया गया था। उसके बाद I refuse to go to the other compartment and train steamed away. तो इतनी देर में क्या होता है, आ, वो मतलब दूसरे कंपार्टमेंट में नहीं जाते हैं, तो मतलब जाना चाहते थे, इतनी में ट्रेन उनकी जो है वो चलने के लिए स्टार्ट हो जाती है। I went and sat in the waiting room keeping my hand luggage bag with me and leaving the other baggage where it was. तो इतनी देर में ये जो दूसरे वहाँ पे अलग अब जो स्टेशन में वेटिंग रूम है वहाँ जाते हैं, वहाँ बैठते हैं और अपना जो इनके हाथ में जो लग बैग था वो साथ लेते हैं और जो लगेज था वो जहाँ पे फेंका गया था वो वहीं रख के जाते हैं। The railway authorities had taken charge of it. और जो वहाँ पे जो रेलवे अथॉरिटीज़ वगैरह थी उन्होंने उसको अपने पास रखा था। It was winter and winter in the high regions of South Africa is severely cold. तो ये जो जबकि ये स्टोरी बता रहे हैं, मतलब जबकि ये बात बता रहे हैं, तो उस टाइम पे विंटर था। तो साउथ अफ्रीका के जो ऊपर वाले रीजन्स होते हैं, पहाड़ी जो वहाँ से पहाड़ की तरह तर, तर, तरफ जो इलाके हैं वो बहुत ठंडे होते हैं। Martin Maritzburg being at a high altitude the cold was extremely bitter. तो जो मार्टिसबर्ग था, जो ये जगह थी साउथ अफ्रीका में, वहाँ पे एक तो ये बहुत हाई एल्टीट्यूड पे था और जैसे ये हमारा लद्दाख है वो बहुत हाई हाई एल्टीट्यूड पे है, तो वहाँ पे बहुत ठंड होती है। तो उसी तरीके से ये भी था, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़तरनाक ठंड थी, बहुत बुरी ठंड थी। My overcoat was in my luggage but I did not dare to ask for it least lest I should be insulted again, so I sat and shivered. तो ये गांधी जी उसके बाद बोलते हैं मेरा जो कोट था मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी, बट जो मेरा जो ऊपर से कोट लगाते हैं वो लगेज के अंदर था और मैं मतलब उस लगेज को नहीं वापस खोलना चाहता, रेलवे अथॉरिटीज़ के पास नहीं जाना चाहता, क्योंकि अगर मैं जाता उनसे वो माँगता तो वो मुझे वापस से इंसल्ट करते, तो मैंने ये करना सही नहीं समझा और मैं अपनी इंसल्ट और नहीं करा सकता था, तो इसीलिए मैं वहीं पे बैठा रहा और मुझे मतलब बहुत ठंड लग रही थी। There was no light in the room, और जिस लाइट में रूम में बैठे थे वहाँ पे बिल्कुल भी कोई लाइट नहीं थी। तो a passenger came in at about midnight and possibly wanted to talk to me but I was in no mood to talk. तो रात हो जाती है, शाम हो जाती है, तो उस टाइम पे मतलब बीच रात जो थी उस टाइम पे एक और पैसेंजर वहाँ पे आता है, वो गांधी जी को देखता है तो इनसे बात करने का मतलब थोड़ा दिखाता है, बट गांधी जी को बिल्कुल भी कोई मूड नहीं था बात करने का।
I began to think of my duty. Should I fight for uh, my rights and go back to India or should I go on to Pretoria without minding the insults and return to India after finishing the case? तो उसके बाद गांधी जी खुद से ही बात करते हैं मतलब सोचते हैं कि क्या मुझे अपनी ड्यूटी निभानी चाहिए, क्या मुझे जो मेरे राइट्स इन्होंने मेरे साथ बुरा किया है, मुझे मतलब इंसल्ट किया है, उसके लिए लड़ना चाहिए और फिर इंडिया जाना चाहिए, या मुझे अपना जो मैं काम करने आया हूँ प्रिटोरिया में वो काम करना चाहिए और जो मेरे साथ इंसल्ट हुई है उसको मैं भूल जाऊँ और वापस इंडिया फिर चला जाऊँ केस ख़त्म करने के बाद। It would be cowardice to run back to India without fulfilling my obligation. और तो जो गांधी जी है उनको लगा कि अगर मैं जो मैंने जो मुझे मेरे साथ हुआ है अगर इन चीज़ों का मैं मतलब इनको सबक ना सिखाऊं, मतलब जो इन्होंने गलत किया इनको ना बताऊं ये गलत है, तो मैं मतलब जो मेरा काम है वो मैं अगर बिना पूरे करे ही जाऊँगा इंडिया में तो वो एक क्या होगा, वो एक जो वो होता है ना एक इंसान जो डर जाता है थोड़ी चीज़ों से, तो वैसा हो जाऊँगा मैं, वैसा जो कि गांधी जी बिल्कुल भी नहीं थे, वो लड़ते लड़ते थे जब भी कुछ गलत होता था उसके लिए मतलब लड़ा करते थे। The hardship to which I was subjected was superficial, only a symptom of the deep disease of colour prejudice. तो ये जो उसके बाद गांधी जी बोलते हैं जो मतलब जिस जो बुरे दौर से मुझे गुजरना पड़ा, जो अब भी मेरे साथ हुआ, वो भी एक ऊपर से मतलब उन्होंने किसकी बेसिस पे किया, जो इनके साथ भेदभाव अभी हुआ वो हुआ कि जो उन जो वहाँ पे साउथ अफ्रीका में उस टाइम पे वाइट और ब्लैक के बीच में भी बहुत लड़ाई चल रही थी। तो वो जो वाइट लोग होते थे उधर, तो उनको दिमाग में क्या था, एक कलर के मतलब कलर के बेसिस पे वो क्या करते थे, लोगों के साथ भेदभाव करते थे। तो उसकी वजह से जो मेरे साथ भेदभाव हुआ है वो बहुत बुरा हुआ है। I should try if possible to root out the disease and suffer hardships in the process. तो इस फिर गांधी जी बोलते हैं मुझे इस अगर मुझे क्या करना चाहिए, जो ये डिजीज़ है, ये बीमारी जो है कलर की बेसिस पे जो ये भेदभाव करते हैं, ये बीमारी को मुझे अगर दूर करना है तो मैं करूँगा, लेकिन अगर मुझे इसके लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी झेलनी पड़े तो मुझे ट्राई करना चाहिए। Redress for wrongs I should seek only to the extent that would be necessary for the removal of colour prejudices. तो उसके बाद जो भी मुझे इसके लिए करना पड़ेगा, जो ये प्रेजुडिस होता है जो आप अपने दिमाग में कुछ आपने किसी कम्युनिटी, किसी इंसान, किसी आ, के बारे में कुछ जगह के बारे में सुन लिया होता है और फिर उसी की बेसिस पे आप अपने दिमाग में कुछ रख लेते हो ना, तो उसको फिर उसकी बेसिस पे आप दूसरे बंदे से भेदभाव करते हो, तो उसको बोलते हैं प्रेजुडिस। तो ये बोलते हैं उसको मुझे ज़रूरी ख़त्म करना है। So I decided to take the next available train to Pretoria. तो उसके बाद गांधी जी ने ये सब जब सोचा और उसके बाद बोला कि अगर जो मेरे साथ ये बुरा हुआ है इसको मुझे ख़त्म करना है और किसी और के साथ ऐसा ना हो, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इधर ही रहना पड़ेगा। तो गांधी जी फिर जाते हैं प्रिटोरिया दूसरी ट्रेन के लिए निकलते हैं। फिर the morning following I sent a long telegram to general manager of railway and also informed Abdullah Seth who immediately met the general manager. उसके बाद जो दूसरे ही दिन जो गांधी जी ने सुबह ही सवेरे जो एक मतलब मैसेज भेजी जनरल मैनेजर जो रेलवे का था उसको, और जो अब्दुल्ला शेठ थे उनको भी मैसेज दी, उनको भी बताया कि ऐसे ऐसे हुआ है, और वो जल्दी से जनरल मैनेजर से मिले। The manager justified the conduct of the railway authorities but informed him that he had already instructed the station master to see that I reached my destination safely. तो उसके बाद ये बोलते हैं कि जो मैनेजर है उसने बोला कि मैंने ऑलरेडी रेलवे अथॉरिटी से बात कर ली है और मैंने उनको बताया है कि आज के बाद ऐसा ये सब कुछ नहीं करना है तो वो अब आपको अपने जहाँ आपको जाना है वो आपको आराम से पहुँचा देंगे। Abdullah Seth write to the Indian merchants in Maritzburg and to friends in other places to meet and look after me. तो उसके बाद अब्दुल्ला जो सेठ थे उन्होंने और भी जो वहाँ पे इंडियन लोग रहते थे जो साउथ अफ्रीका में उनसे बात की, मार्टी मार्टिसबर्ग जो है उनसे बात बात की और उनको बोला कि मेरा ख्याल रखें। The merchants came to see me at the station and tried to comfort me by um, narrating their own hardships and explaining that what had happened to me was nothing unusual. तो उसके बाद जो मर्चेंट्स है जब उनको पता चलता है कि ऐसे इंडिया से कोई आया है, फिर वो उनके पास आते हैं, वो सारे मर्चेंट्स वो गांधी जी से मिलते हैं और गांधी जी के साथ बात करते हैं, उनको थोड़ा अच्छा फील कराने के लिए अपनी जो उनके साथ बुरी बुरी चीज़ें हुई हैं वो सारी बताते हैं और बोलते हैं जो आपके साथ गांधी जी के साथ हुआ है वो कुछ नया नहीं है, हमें हमारे साथ तो हर रोज़ ही होता है ऐसा। They also said that Indian Indians traveling first or second class had to expect trouble from railway officials and white passengers. तो उन्होंने ये भी बताया जो अगर इंडियंस जो फर्स्ट या सेकंड क्लास जो होती है वहाँ से अगर ट्रैवल कर रहे होंगे तो वहाँ पे जो जितने भी पैसेंजर्स या वाइट पैसेंजर्स या रेलवे ऑफिस ऑफिसर्स होंगे वो बहुत उनको परेशान करते हैं। The day was thus spent in listening to these tales of woe. तो जो पूरा दिन है उनका फिर ये ये जो ये बातें बातें जो उनके साथ बुरी बुरी चीज़ें हुई थी वही सुनते उनका निकल जाता है। और शाम को ट्रेन आती है। There was a reserved berth for me और उनके लिए एक अलग से सीट रखी गई थी। I now purchased at purchased at Maritzburg the bedding ticket I had refused to book at Durban. तो उसके बाद जो यहाँ पे गांधी जी अपने लिए बेडिंग जो टिकट है वो ले लेते हैं, मतलब जिस पे बेड होता है वो वाली टिकट लेते हैं और जो कि डरबन में उन्होंने नहीं ली थी और फिर वो चले जाते हैं आगे को। तो the train took me to Charles Town. तो ट्रेन जो उनको चार्ल्स टाउन पहुँचा देती है। तो उसके बाद अब क्वेश्चन हैं कि why was the narrator asked to go to another compartment. तो जो नरेटर जो गांधी जी हैं उनको क्यों बोला गया कि आप दूसरे कंपार्टमेंट में जाओ, और जो गांधी जी है जब उनको बोला गया कि उधर जाने के लिए तो उन्होंने क्यों नहीं माना दूसरे कंपार्टमेंट में जाने के लिए। उसके बाद तीसरा सवाल है कि और जब उन्होंने मना किया तो उसकी वजह से क्या किया, उन्होंने उनके साथ कैसा बर्ताव किया, बिहेवियर क्या था उनका। फिर उसके बाद जो नरेटर हैं जो गांधी जी है, जबकि उनको बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी फिर भी उन्होंने अपने कोट जो कि उनका इसमें था, उनके लगेज में था और लगेज उनका रेलवे अथॉरिटीज़ के पास था, तो उन्होंने वो कोट क्यों नहीं मांगा उनसे वापस।
उसके बाद है how did he think of addressing this hardship meted out to him. तो उसके बाद गांधी जी ने क्या डिसाइड किया, जो उनके साथ बुरी बुरी चीज़ें हुई थी, बर्ताव हुआ था, उसको कैसे क्या किया उन्होंने गांधी जी ने उसके बाद। तो what was the real reason according to Gandhi behind this ill treatment. तो जो गांधी जी के हिसाब से ये जो बुरा बर्ताव उनके साथ हुआ था, क्यों हुआ था ऐसा। तो उसके बाद क्या फाइनली गांधी जी को जस्टिस मिला और कैसे मिला। उसके बाद है do you think the whole issue arose only because of not purchasing the Bentinck ticket, justify your answer. तो क्या आपको लगता है जो उन्होंने बेंटिंक टिकट नहीं लिया था उसी की वजह से ये उनके साथ हुआ ऐसा। Mention at least two leadership qualities of Gandhi reflected in this passage. तो इसके बाद आपको बताना, जब आपने ये स्टोरी पढ़ी, पैसेज पढ़ी, इसमें आपको क्या जो गांधी जी की दो लीडर के अंदर जो क्वालिटीज़ होती हैं, तो इधर आपको कौन सी दो क्वालिटीज़ गांधी जी की दिखी। उसके बाद है आपका टिक द राइट ऑप्शंस, और जो आपको सही ऑप्शन लगता है उसको टिक करना है और जो गलत लगता है वो उसको क्रॉस करना है। Also quote from the text sentence to justify your answer. उसके बाद आपको टिक करोगे, उसके बाद आपको जो यहाँ पे पूरा मीनिंग लिखना है ना, ऐसा क्यों हुआ था उनके साथ। तो सबसे पहले जो है the railway servant was disturbed at Gandhi's presence in the compartment. तो सबसे पहले जो रेलवे में जो सर्वेंट जो वहाँ पे काम करता था, वो जब उसने गांधी जी को देखा तो वो उस उससे नाराज़ था, मतलब उसको अच्छा नहीं लगा उनका आना। क्या ये सही है कि गलत? नहीं, क्योंकि आ, जो गांधी जी है वहाँ पे उनका जो दूसरा एक और उनके साथ था पैसेंजर, उसने ऐसा किया था, है ना। उसके बाद the co passenger asked Gandhi to leave the compartment. तो उसके बाद जो को जो वहाँ पे जो उनके साथ पैसेंजर दूसरा था, उसने बोला गांधी जी को कंपार्टमेंट से निकलने के लिए। नहीं, उसने दूसरे ऑफिसर्स को वहाँ पे बोला और फिर उन ऑफिसर्स ने उनको बाहर निकाला। Gandhi was strong in exerting his rights. जो गांधी जी थे वो उनको अपने जो हक है वो मांगने के लिए वो बहुत मतलब स्ट्रॉन्ग थे, वो हमेशा कभी अपना हक नहीं किसी को खाने देते थे। ट्रू। गांधी वॉज उसके बाद है Gandhi thought of returning to India after being insulted. जब उनकी इंसल्ट हो गई, गांधी जी ने बोला कि मैं इंडिया वापस आ जाऊंगा, ये ऐसे ही छोड़ दो, जो हो गया सो हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है। गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने बोला जब तक मैं अपनी ये जो इन्होंने मेरे साथ गलत किया ये ना करूँ ठीक, तब तक मैं वापस नहीं आऊँगा। Gandhi could see beyond the immediate issue. तो गांधी जी जो है, जो उनके साथ हुआ था उसके क्यों हुआ था वो अच्छे से देख सकते थे। हाँ, मतलब उनको समझ आ गया था कि ऐसा क्यों हो रहा है, कि क्योंकि जो उनके अंदर एक जो बीमारी है, जो उन साउथ अफ्रीका के जो लोग थे उस टाइम पे, वो उनको लगता था कि ये मतलब वाइट ब्लैक के बीच में भेदभाव करते थे on the basis of colour, वो एक मतलब बहुत बुरी बात थी। तो उस उनको समझ आ गया कि क्यों उनके साथ ऐसा हुआ है।